तिन्शुक्या जिले के दुम्दुमा में आल्फा स्वाधिन के नाम पर धन की मांग आल्फा स्वाधिन के नाम पर तीस लाख रुपय की मांग कर तीन युवक पुलिस की गिरफ्त में तिन्शुक्या जिले के दुम्दुमा पुलिस ने तीन युवकों को आल्फा स्वाधिन के नाम पर तीस लाख रुपय की मांग करने के आरोप में गिरफ्तार किया है युवकों की पहचान काको पथार बोरबील निवासी, पापु कोन मोडान, लाजुम पथार निवासी, उत्पल गोहाई एवं तलाब निवासी देवजीत गोहाई के रूप में हुई है इन तीनों पर आरोप है कि उन्होंने दुमदुमा रुबन के एक व्यक्ति को फोन कर आलफा स्वाधिम के नाम पर तीस लाख रुपयों की मांग की थी जिस बैक्ती से धन की मांग की गई थी उस बैक्ते द्वारा दुम्दुमा ठाना में सिखाय दर्ष कराने के बाद पूलिस के करवाई करते हुए इन्हें गिरथतार किया है पुलिस के अनुसार इस कार्ण में एक युवक और सामीर है जिसे जल्दी गिरफतार किया जाएगा कि किसी अब्लिक तोजन टुएंडी तेटा गोश्वू की तोजन्ट गोई शिल्दू तोजन्ट ओर भिट्टित मी दिमांडिया मोवैल और नंबरोर ट्रेक कोई पाफुकोन मोहान्नामरेजन जुगोको कमी तीन्नमग आ गोवालिको प्राय कोहयर्ट गोई शिल्दू आरू उत्पल गुहाई टोपर है से डेपोजित गुहाई भल तलाप ओल केमपट आरू उत्पल गुहाई भल होल एटू लाजूं पठार आरू गुटिके लाजूं उत्पल गुहाई परा इती मोध्या मी जीटू मोबाइल रूपरा आरू हैंचेट सिम्खनर परा देमांद कोई इसले फे मोबाइल हैंचेट आरू सिम्खनर कोभई कोई गुहाई अचेटू तूटेल त्यान लोको गुटिकेंग्टो चाहीजू प्रसर निजीत खोशकी रिपोर्ट फिक न्यूस तूम दुमा